Hello my dear students, आज की इस class में हम एक नए type का linear programming problem को discuss करने जा रहे हैं इसमें जो हमारी linear programming problem की जो problem है इसमें आप गोर से देखें तो ये case है maximization का और maximization में ये जो sign लगा है ये okay है ये गड़बढ है sign क्यों? क्योंकि maximization में सारे sign less or equal के होने चाहिए लेकिन ये चलिए तो ठीक है इसको तो हम convert कर देंगे लेकिन जो सबसे उड़ी problem आ गई वो ये लिखा है कि x3 कैसा है? unrestricted है unrestricted in sign में तो देखिए x3 अगर unrestricted है तो हमें rule ये पता है कि अगर कोई variable unrestricted होता है तो dual form में equal का sign put कर दिया जाता है तो सबसे पहले हमारा motive क्या होगा? कि जो दीगए equation है उसे हम convert करें canonical form मतलब standard form में उसे हम convert करें तो आईए कैसे हम इसको standard form में convert करें उसे देखते हैं लेकिन एक और यहाँ पर बात आ गई है कि x3 कैसा है? x3 जो हमारा है वो unrestricted है तो सबसे पहले इसे तो आप convert करना जानी गए है इसमें हम क्या लिखेंगे minus sign से into कर देंगे तो आएगा 4x1 plus x2 minus 2x3 और minus 50 यह तो एक line में ही आपका convert हो गया इसमें तो को issue नहीं था मतलब जब हम final equation लिखेंगे तो इस equation को न लिखेंगे हम इस equation को लिखेंगे अब आता है x3 कैसा है? Unrestricted है तो since x3 is unrestricted so x3 को क्या हम लिख सकते है? जो x3 है हम चाहें तो x3 को x4 minus x5 भी लिख सकते हैं where x4 and x5 greater or equal to 0 यह दोनों ही greater or equal to 0 आप चाहो तो यहां x3 dash और x3 double dash भी लिख सकते हो कोई भी लिख सकते हो लेकिन आपको वह वाले नहीं लिखने हैं आप उसको आगे बढ़ा के लिख सकते हैं लोग x4 minus x5 लिख दीजिए जहां आपको यह define कर दिया तो अब करना यह होगा आपको कि जैसे जैसे कभी कोशन में कोई भी value unrestricted दी हो तो तुरंत हम उसे equal करके difference के form में लिख देते हैं minus x3 double dash और यहां पर आप कर दीजिए यहां पर आप simply देके हम इसको clear कर देते हैं अगर किसी तरह का confusion है तो हम यहां लिख दें well so x3 equal to x3 dash minus x3 double dash where x3 dash and x3 double dash greater or equal to 0 यह तो इस अवस्था यह हमने लिख लिया अब हम जहां जहां x3 होगा उसकी जिए लिख देंगे x3 dash minus x3 double dash तो हम लिखेंगे revised revised primal problem तो सबसे पहले जो max z है उसको ऐसी रखेंगे 3x1 से हमें कोई मतलब नहीं 5x2 से हमें कोई मतलब नहीं हमारा understood क्या है x3 तो x3 की जिए हम लिख देंगे और 7x3 double dash next हमारा है subject to constant equation में x1 x2 plus 3 into कर देंगे x3 dash और 3 x3 double dash और यह आपके होगया next हमारा है यह equation वास्तों में यह लिखना है तो हम यहां लिखेंगे 4x1 plus x2 और यह x3 की जिए यह लिखेंगे और 7-2 से multiply भी होगा तो लिखेंगे minus 2 x3 dash plus 2 x3 double dash और minus का 15 तो इस प्रकार से यह जो equation है यह subject to constant है और last line और लिखेंगे x1 x2 x3 x4 greater or equal to 0 तो आगे देख पा रहे हैं कि यह जो हमने यहां पर लिखी equation अब यह standardized form में आ रहे है clear हुआ पच्चों कि जो unrestricted है उसे हम difference के form में लिखते हैं और जहां जहां unrestricted value दे रखी है उसकी जिगे हम difference की value को put कर देते हैं अब यह हमारी standard form में convert हो गई अब directly हम बदलेंगे या directly हम solve करेंगे dual form तो अब dual form में देखे क्या लिखा जाएगा dual form तो maximum जो है वो convert हो जाएगा किसमे minimum या strict बना देंगे और आप यह देखे कितने इसमें equations है one or two दो equations हैं इसका मतलब दो constant हैं इसका मतलब दो variables हमें लेने होंगे तो हमने वो variables ले लिए y1 and y2 तो ठीक है तो यह आप जानते हैं यह इधर shift हो जाते हैं इसके coefficient इधर आ जाते हैं तो हम लिखेंगे 10 y1 minus 15 y2 यह तो पहला बना लेकिन लेकिन आप यह जानते हैं कि equations को भी change करना है तो इसको हम पहले किस form में लिखनें इसको हम लिखें matrix form में तो आएगा सबसे पहले आपका minus सबसे पहले जो आप लिखेंगे 1 1 3 minus 3 minus 4 1 minus 2 2 यह हम लिखा लिखा ठीक है और यह है आपका कौन सा matrix form और जब हम इसका transpose लेंगे तो कैसे लिखा जाएगा बच्चो transpose में 1 1 1 3 minus 3 minus 4 1 minus 2 and 2 तो यह आपका आगया transpose यह transpose है तो क्यों transpose करते हैं इससे हम एक question लिखने में काफी मदद मिलती है देखेंगे यह बगड़ गया तो इसको लिक लेते हैं यहाँ पर क्या है इसकी value जो थी 10 y1 minus 15 y2 आईए अब हम यहाँ पर equations को लिखें तो सबसे पहले तो आप लिखोगे y1 minus 4 y2 और equal में बच्चों क्या जाएगा इसके क्योंकि minimization का case है minimization का case है तो इसमें इस तरफ sign लगेगा और इसके equal में यहाँ जो coefficient होता यहाँ जाते तो यहाँ लिखेंगे हम 3 next जो आपका बनेगा वो आएगा देखे y1 plus y2 और यहाँ पर हम लिखेंगे y फिर आएगा 3y1 minus 2 y2 फिर यह sign आजाएगा आपका 7 और फिर हम लिखेंगे minus 3 y1 plus 2 y2 और फिर यह sign आजाएगा minus का 7 तो कहने का मतलब यह है कि हमने यहाँ पर इस चीज को लिख लिया क्या लिखा dual form में convert करके और हम यहाँ पर लिखेंगे where y1 and y2 greater or equal to 0 क्या यह correct है dual form चेक करते हैं आपके पास जो original equation थी उसमें जो variables थे वो 3 थे x1, x2, x3 क्या हमारे पास constant 3 है नहीं है तो यह करबड हो रहा है rule match नहीं कर रहा है तो और एक चीज़ देखें यहाँ x3 जो है वो understood है तो इसका मुलब जो third equation होनी चाहिए जो x3 variable से related equation होनी चाहिए उसमें equal का sign होना चाहिए मुलब कोई न कोई a equation ऐसी हो जो equal की रूप में लिखे गई हो तो गौर से देखे एक रूप में कौन सी equation बनती है यह सही है यह सही है यह देखे यह दोनों a की चीज़ें लिखे गई है इसमें आप गौर से देखें तो अगर हम अगर हम यह लिखा है 3y1-2y2 greater or equal to 7 और यह equation में लिखा है minus 3 plus 2y2 greater or equal to minus 7 यह जो है वास्तों में यह equal को दर्शाता है यह जो चीज़े वह वास्तों में क्या है equal इसको ऐसे समझे कि जैसे कहीं लिखा हो x-y greater or equal to 7 ठीक है यहां पर equal में यह लिखा है तो हम इसको दो भागों में ऐसे लिख देते हैं सबसे पहले तो आप इसको लिखें x-y greater or equal to 7 फिर आप इसी में minus का multiply करके फिर दूसरी question आप क्या लिखेंगे यह लिखेंगे इसमें यही तो हो सकता है कि x-y की जो value हो वो यह 7 के बराबर होगी यह 7 से जादा होगी और यहां आप कहले सकते हैं कि जो x-y की value है वो 7 के equal होगी है 7 से कम होगी इसका मतलब यह होता है तो इसका अर्थ यह हुआ कि अगर किसी question में यह लिखा है आपको इसको और करके लिख दीजे minus से multiply कर दीजे तो यह अगर लिखा है तो हम इसको direct इसमें convert कर सकते हैं वही case यहाँ पर है 3y1 minus 2y2 greater or equal to 7 फिर minus 3y1 plus 2y2 greater or equal to minus 7 तो यह क्या दर्शाता है यह दर्शाता है कि हम इन दोनों की जिगए पर एक नई equation लिख सकते हैं तो वह हम लिखेंगे now final dual form final dual form क्या होगा तो उसमें हम सबसे पहले minimum z एस्ट्रिक और यह 10 y1 minus 15 y2 होगया फिर next y1 minus 4 y2 और यह होगया 3 फिर next y1 plus y2 greater or equal to 5 next यह दोनों एक ही equation है तो मैं लिखेंगे 3y1 minus 2y2 equal to 7 यह आपका आगया और अब हम यहाँ पलिख देंगे where y1 and y2 greater or equal to 0 तो अब देखेंगे आपका वो पूरम पूरा होता है जिसमें बताया गया कि अगर कहीं कोई unrestricted है तो आपका final answer equal में एक equation आनी चाहिए देखें आ रहे हैं इसमें कितने वेरिबल कितनी constant हैं दो दो constant है दो constant तो कितने वेरिबल होने चाहिए दो दो इके दो variables हैं हमारे y1 by 2 इसमें variables कितने हैं तो कितनी constant होने चाहिए तीन देखें तीन बने एक दो तीन इसमें एक unrestricted है तो unrestricted अगर होगा तो वो किसमें convert हो जाएगा equal में तो देखें यहाँ पर यह equal का sign आ गया है तो I hope यह question आपको समझ में आया होगा गौर से बार बार इस question को देखेंगे तो आपको और अच्छी तरह से clear हो जाएगा Thank you very much